Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम पढ़ेंगे the story of the road के क्वेश्चन आंसर्स, वर्ड मीनिंग्स और पूरी एक्सरसाइज उसकी देखेंगे। तो शुरू करते हैं हम वर्ड मीनिंग से। फर्स्ट वर्ड मीनिंग दी गई है न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर मीन्स अखबार, कुकुम्बर्स मीन्स खीरा, कैबेज मतलब बंद गोभी, पटेटोज़ का मतलब होता है आलू, रेडिश का मतलब होता है मूली, कॉलीफ्लावर का मतलब होता है फूल गोभी और फुलिश का मतलब होता है मूर्ख। ठीक है, तो ये थे हमारे न्यू वर्ड्स। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, what sounds do you hear on the road in the morning. सुबह सुबह सड़कों पर आपको किसकी आवाज़ सुनाई देती है? तो इसका आंसर होगा, in the morning we hear the sound of the words, newspaper boy, bicycle horn, vegetable man, school going children etcetera on the road. Okay, सुबह सुबह हम आवाज़ सुनते हैं चिड़ियाओं की और जो न्यूज़पेपर वाला लड़का होता है उसकी, उसकी बाइसिकल, बाइसिकल की हॉर्न की, वेजिटेबल जो भी सब्जी बेचने आते हैं भैया उनकी आवाज़ सुनते हैं, और जो भी हम बच्चे स्कूल जाते हैं उसकी आवाज़ सुनाई देती है हमें सड़कों पर। ओके, अब सेकंड क्वेश्चन है, what is the vegetable man selling. जो सब्जी वाला है आदमी वो क्या बेच रहा था? तो he is selling different type of vegetables. तो वो अलग-अलग तरीके के क्या वेजिटेबल्स बेच रहा था, such as peas, cauliflowers, cabbage, carrot, radish, cucumber and potatoes. Okay, तो क्या क्या बेच रहा था वो? मटर, फूल गोभी, बंद गोभी, गाजर, मूली, खीरा और आलू, ये सारे सब्जियां वो बेच रहा था। अब थर्ड क्वेश्चन है, why is the road annoyed with the crow. तो जो सड़क है वो जो कौवा था उस पर क्यों गुस्सा हो गई? The road is annoyed with the crow because he is waking up the road again and again, but the reality is that the road is already wide awaken. तो जो रोड है वो क्यों गुस्सा हो गई थी क्रो से? क्योंकि जो कौवा है वो रोड को बार-बार जगा रहा था, लेकिन सच में बात ये थी कि जो रोड थी, जो सड़क थी, वो ऑलरेडी जग चुकी थी, इसलिए उसको उस पर गुस्सा आया। अब नेक्स्ट देखते हैं टॉक टाइम। अब इसने क्या दिया, स्टॉप लुक एंड लिसन, मतलब रुको, देखो और सुनो। Stop, look and listen before you cross the street. पहले रुकेंगे, फिर देखेंगे और फिर सुनेंगे कोई भी सड़क पार करने से पहले। Use your eyes, use your ears and then use your feet. पहले अपनी आंखों को यूज़ करेंगे, फिर अपने कानों से सुनेंगे और फिर हम चलेंगे। Talk about how you would cross the road. अब आपको ये बताना है कि आप जब भी रोड क्रॉस करते हैं तो आप क्या-क्या सावधानी बरतते हैं, वो सब आपको बताना है। ओके, अपने फ्रेंड्स के साथ ये सब शेयर करना। अब सेकंड क्वेश्चन है, can you make the sound which you hear when you walk on the road, talk about them. जब भी आप सड़क पर चलते हैं आपको कौन-कौन सी आवाज़ सुनाई को सुनाई देती है वो आप बता सकते हैं क्या? अगर बता सकते हैं तो ये अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और उनसे इस बारे में बात करें। ओके, अब थर्ड क्वेश्चन है, Use can and can not alternatively in the following sentences. अब जो नीचे सेंटेंसेस दिए हैं उसमें आपको कैन कैन नॉट का यूज़ करना है। तो ये हो जाएगा जैसे कि कार की आवाज़ हमको सुनाई देती है ना, तो I can hear the sound of cars, मतलब यहाँ कैन आ जाएगा। अब सेकंड है ट्रेन विसल, ट्रेन की आवाज़ भी हमको सुनाई देती है, तो I can hear the train whistle. Wind blow, जो हवा चलती है उसकी आवाज़ हमें सुनाई देती है क्या? नहीं, हम मुझे तो नहीं सुनाई देती। और कभी-कभी बहुत तेज़ आती है आंधी तो कुछ अलग सी उसकी आवाज़ आती है, तो I can not hear the wind blow. I can hear the clock, अब क्लॉक की टिक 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 करके आवाज़ आती है ना, तो वो हम सुन सकते हैं। ऐसे ही इसमें कैन कैन नॉट का यूज़ करना है। साउंड ऑफ फीट, जब भी हम चलते हैं तो उसकी आवाज़ आती है, अगर हम जोर जोर से चलें या शूज़ पहने तो उसकी आवाज़ आती है, तो I can hear the sound of feet, तो यहाँ कैन आ जाएगा। I can hear the sound of moving of chairs, जब चेयर को हम मूव करते हैं तो उसकी आवाज़ आ रही है, आती है, तो सुन सकते हो या नहीं, तो आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हो। जैसे मैंने लिखा I can not hear the sound of moving of chairs. जब कुत्ते भौंकते हैं तो मुझे आवाज़ आती है, दूर से भी भौंकेंगे तो मुझे आवाज़ आ जाएगी, तो I can hear the dogs barking. Okay, तो ये हो जाएगा, इसका कैन कैन नॉट का प्रयोग हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं सॉन्ग टाइम। बस के ऊपर सॉन्ग दिया है तो आपको इसको सिंग करना है। तो क्या सॉन्ग है? The wheels on the bus go round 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 round, the wheel on the bus go round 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 all through the town. मतलब पूरे टाउन में जो बस के जो पहिए हैं वो राउंड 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 घूम रहे हैं। The horn on the bus goes beep beep beep, और जो बस का हॉर्न है वो कैसे कर रहा है? Beep beep beep. The wiper on the bus go swish swish swish, और जो कांच के ऊपर वाइपर लगा रहता है बस के, वो भी कैसे आवाज़ आ रही है उसकी? Swish swish swish. The money on the bus goes clink clink clink, और जो भी मनी आ रही है बस में उसकी भी कैसी आवाज़ आ रही है? Clink clink clink. The baby on the bus goes baa baa baa, और जो बेबीज बैठे हैं बस में, जो बच्चे बैठे हैं, उनकी कैसे आ रही है अब? बा बा बा। The driver on the bus says move on back, और जो ड्राइवर है बस का वो कैसे कह रहा है? पीछे हटो। The bell on the bus goes ding ding ding, और जो बस की बेल है वो उस कैसी साउंड आ रही है? Ding ding ding. The window on the bus go up and down, और विंडोज़ हैं जो बस की वो कैसे, कहीं कोई ऊपर कर रहा है कोई नीचे कर रहा है। तो ये थी हमारी गाना बस के ऊपर, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं लेट्स एक्ट, इसको आपको एक्ट करना है द रेस। अब इसका क्या नाम है? The race. I am going home in a bus, there is a railway line alongside the road. तो जब मैं घर जा रहा था बस से तो वहाँ एक रेलवे लाइन थी रोड की साइड से।
Look, there is a train coming, I tell the bus driver, go fast. तो मैंने देखा कि वहाँ से ट्रेन आ रही है, तो मैंने अपने बस ड्राइवर से बोला कि जल्दी चलो, go faster than the train, train से जल्दी चलो। But the driver slows down, लेकिन जो ड्राइवर था उन्होंने अपनी बस स्लो कर ली, धीरे कर ली। There is a railway gate, I must stop, says the driver. तो ड्राइवर ने बोला कि वहाँ रेलवे गेट है, मुझे अपनी बस धीरे करनी होगी। The train whistles loudly, I am first, it says. और जो ट्रेन का हॉर्न बहुत तेज बज रहा था, जैसे कि बोल रही हो कि मैं फर्स्ट हूँ, मैं पहले जाऊँगी। तो ये थी हमारी एक छोटी सी कहानी। अब ये पिक्चर्स देखो, इसमें क्या क्या दिख रहा है आपको? पेड़ दिख रहा है, नदियाँ दिख रही हैं, कार्स दिख रहे हैं, ट्रक दिख रहे हैं, रोड, जेब्रा क्रॉसिंग, ये सब दिख रहा है ना। अब देखो, look at the picture and write four sentences about what you see. ये आपने देखा। अब इसके ऊपर आपको फोर सेंटेंसेस लिखने हैं। आप कुछ भी लिख सकते हो कि आप जो भी आपको दिख रहा है उसके ऊपर लिखना है। कि रिवर दिख रहा है, ट्री दिख रहा है, ओके, कार दिख रहे हैं, ट्रक दिख रहे हैं, तो कुछ ऐसे हो जाएगा। I see a river near the road, I see cars and trucks on the road, I see a tree near the road, I can see zebra crossing. ये फोर सेंटेंसेस हो गए। आपको जो दिख रहा हो और एक्स्ट्रा में तो आप वो भी लिख सकते हो। तो ये थी हमारी पोएम, उसके question Answer. आई होप आप सबको अच्छे से समझ आया हो। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए और subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे कि मेरे वीडियो का हर नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। Thank you for watching.